Hello friends, welcome again in MP GK study point by Narayan sir. आज से हम एक नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जो कि आपकी Mppsc mains 2022 के लिए है। हम इसमें मध्य प्रदेश की मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ने वाले हैं। आपको एक पूरी यूनिट दी गई है, यूनिट फोर्थ, जिसमें आपको ये टॉपिक है। शुरुआत से देखेंगे और आंसर राइटिंग पर फोकस करेंगे जो कहीं पर भी आपको अवेलेबल नहीं मिलेगी। लिखना कैसे है ये कोई नहीं बताता है, लिखने के लिए बहुत मेहनत लगती है। तो इसीलिए इस सीरीज़ में आप देखिए आपको कितना कॉन्फिडेंस फील होगा आंसर राइटिंग में स्पेशली। तो हम Mppsc mains की जो मध्य प्रदेश की मॉडर्न हिस्ट्री है उसे हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले जब हम इसमें इसको स्टार्ट करेंगे, कौन-कौन से टॉपिक्स हम करने वाले हैं ये हमें पहले पता होना चाहिए। फिर कैसे 3 मार्कर लिखे जाते हैं, 5 मार्कर, 11 मार्कर, वो हम हर टॉपिक में देखेंगे। तो यहाँ से हम शुरू करते हैं। जितने टॉपिक्स हैं उसमें सबसे पहला टॉपिक मध्य प्रदेश का यहाँ पे स्टार्ट होगा, Bhil revolt. सेकंड टॉपिक्स हम देखेंगे हमारा इसमें आता है कुंवर चैन सिंह। इस पे आपको 3 मार्कर, 5 मार्कर, 11 मार्कर तीनों तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। थर्ड क्वेश्चन हमारा जो रेस होता है वो होता है बुंदेला रिवोल्ट से। इसमें भी आपसे तीनों तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। इसके बाद 1857 रिवॉल्ट है। फिफ्थ टॉपिक आएगा यहाँ पर सेंट्रल प्रोविंशियल एसोसिएशन। ये मध्य प्रदेश के हैं सारे टॉपिक्स, इसीलिए आपको मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ। और इसमें आप पढ़ते पढ़ते आप देखेंगे कि आपको ये किसी बुक में नहीं मिलने वाला ऐसा मटेरियल जो मैं आपको देने वाला हूँ। इसके बाद फिर हम यहाँ पर कुछ पढ़ेंगे खिलाफत आंदोलन से रिलेटेड, जो मध्य प्रदेश के रेफरेंस में पढ़ने वाले हैं हम। फिर जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो है हमारा non cooperation movement. Non cooperation movements के साथ ही हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं फ्लैग सत्याग्रह। फ्लैग सत्याग्रह के साथ सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट पढ़ने वाले हैं। इसके बाद हम सिविल डिसओबीडियंस में ही सॉल्ट सत्याग्रह टॉपिक हो जाएगा। इसी में हमारा हो जाएगा जंगल और फॉरेस्ट सत्याग्रह जिसे कहते हैं। इसके बाद इसी में हो जाएगा हमारा चरण पादुका। और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो आप पढ़ेंगे तो अंदर हिस्ट्री में ही आपको देखने को मिलेंगे। फिर हमारा इंडिविजुअल सत्याग्रह हो जाएगा।
जो सबसे बड़ा टॉपिक होगा वो होगा नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट्स, हम पढ़ चुके हैं, quit India movement, quit India movement. इसके बाद चौदह टॉपिक्स के बाद हमारा पंद्रहवा टॉपिक इसमें रहेगा इंटीग्रेशन ऑफ प्रिंसली स्टेट्स। ये हमारे टॉपिक्स हैं। तो अंदर बहुत सारी चीज़ें मिलने वाली हैं और मैंने इस पर बहुत स्टडी की है, जो आपको लगेगा कि हम जो है बाकी किसी भी यूट्यूब चैनल पर इतना ज़्यादा डिटेल में नहीं बताया जाता। तो Bhil revolt से हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जल्दी देखिए अपन Bhil रिवॉल्ट्स। हमारा पहला टॉपिक है Bhil revolt. पहले समझिए, फिर थ्री मार्कर फाइव मार्कर में कैसे लिखेंगे वो हम देखेंगे। तो सबसे पहला टॉपिक Bhil revolt. तो Bhil revolt का बैकग्राउंड आपको पता होना चाहिए। बैकग्राउंड का मतलब है कि भील कैसे थे। तो हमारा सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट भील के बारे में हमें पढ़ना है। तो भील का मैं आपको बता दूं कि जैसे अपन मध्य प्रदेश के डायग्राम को देखते हैं तो यहाँ पर एक छोटा सा डायग्राम बना दूं और इसमें मैं भील्स की लोकेशन मैं आपको बार-बार बता चुका हूं, आपको भी याद होगी। तो ये जो विंध्यन पर्वत श्रृंखला है, यहाँ से विंध्यन, इसके नीचे इस एरिया में भील लोग रहे हैं, इस एरिया में विंध्यन्स के नीचे वाले एरिया में। और ये सह्याद्री जो पर्वत श्रृंखला है वहाँ पर, और इस तरफ जो हम भारत के नक्शे को देखेंगे वेस्टर्न घाट, यहाँ पर ये जो एरिया है, यहाँ से गुजरात हो जाएगा स्टार्ट, तो इसीलिए वो लोकेशन आपको याद रखनी है। ये पर्टिकुलर भील का एरिया रहा है। और हम देखें कि भील्स की जो कैसे ये लोग रहते थे, तो सबसे पहले इनिशियली हम बात करें तो ये लोग सिर्फ लड़के ही जीवन जीते थे। ये वारलॉर्ड्स थे। वारलॉर्ड्स की क्या टेंडेंसी होती है? लूटना, और वो भी किसको? जो भी ज़मींदार, जो भी कमज़ोर लोग रहेंगे और जिनके पास ज़्यादा धन होगा। तो हम ऐसे लिखेंगे ये क्या, आ, जो भी बिग लैंडलॉर्ड्स होते थे उनको लूटते थे ताकि ये खुद सर्वाइव हो सके। फिर बाद में क्या हुआ, तो ऐसा क्या हुआ कि भील इस तरह से रहे, तो कुछ घटनाएं ये हुई कि जब अरब्स आए तो अरब्स ने इन्हें लूटा, तो इनकी स्थिति और कमज़ोर होती चली गई। अरब्स के बाद हम जब पर्टिकुलरली मराठाओं की बात करते हैं तो मराठाओं में जब आप होलकर की हिस्ट्री पढ़ेंगे या सिंधिया की हिस्ट्री पढ़ेंगे या पेशवा की हिस्ट्री पढ़ेंगे तो आप उसमें देखेंगे कि एक बड़ा विद्रोह चलता है यशवंत राव होलकर, का किन के साथ में, सिंधिया प्लस जो पेशवा होंगे मराठा में, उनके बीच में ये एक साथ हो जाते हैं और ये एक तरफ हो जाते हैं। कुछ परिस्थितियाँ ऐसी बनती हैं, हिस्ट्री में आपको ये पढ़ने को मिलेगा होलकर की हिस्ट्री में, कि यहाँ पर ये दोनों आपस में लड़ते हैं और आपस में लड़ते हैं तो पेशवा के सरदार कोशिश करते हैं कि यशवंतराव होलकर की टेरिटरी में जो भी है उन्हें कैसे भी करके नुकसान पहुंचाया जाए। तो ये वहाँ के भीलों को बुरी तरह लूटते हैं और उनकी कमज़ोर स्थिति का फ़ायदा उठाते हैं। तो स्पेशली ये जो भील हैं इनने भी लूटा है इवन। तो जो पेशवाओं के जो भी सरदार थे, कमांडर्स थे, दे ऑल्सो लूटेड देम, भीलों को। और ऐसी स्थिति कर दी कि दो साल तक भीलों को खेती करने के लिए जगह तक नहीं रहने दी, उनके क्रॉप्स लूट लिए गए, दो साल तक वो ज़मीन पर बुवाई तक नहीं कर पाए। तो जैसे अपन कहेंगे, अपन ऐसा लिखेंगे कि ज़मीन बो तक नहीं सके, तो land remain unsowed for two years, बहुत बुरी स्थिति हो गई। तो देखो अरब से यानी मुगल से आए, सबने आए, इनको लूटा, मराठा आए तब भी इनकी स्थिति सही नहीं रही। और फिर मराठाओं के बाद आता है टाइम पिंडारियों का। पिंडारीस, इनने भी इनको खूब लूटा, पिंडारी ऑल्सो लूटेड दम। फिर क्या हुआ, मतलब अभी लूट ही रहे हैं। और इसके बाद आते हैं ब्रिटिश, और ब्रिटिश ने सबको लूटा। तो भील लोग, आप स्थिति देखिए, हमेशा लूटे ही जा रहे हैं, लूटे ही जा रहे हैं। और अब होगा क्या यहाँ पे कि पर्टिकुलरली ब्रिटिश लोग 1817 में एक ट्रीटी साइन करते हैं, ट्रीटी ऑफ पूना। और 1818 में होलकर लोग जब ये थर्ड एंग्लो मराठा वार हारेंगे तो ये भी एक ट्रीटी साइन करेंगे, ट्रीटी ऑफ मंदसौर। और इनके हाथों से, मराठाओं और होलकर के हाथों से खानदेश रीजन जो एरिया है, हम मध्य प्रदेश में बात कर रहे हैं बुरहानपुर की, ये एरिया, ये एरिया ब्रिटिश लोग अपने कब्जे में ले लेते हैं। और उसके बाद जब ब्रिटिश लोग अपनी पॉलिसीज इम्प्लीमेंट करना शुरू करते हैं तब भील विद्रोह करते हैं और इसी विद्रोह को कहा जाता है भील विद्रोह।
तो पर्टिकुलरली ये जो एरिया है मध्य प्रदेश का बुरहानपुर, यही एक्टिव हुआ है भील विद्रोह में। और यहाँ पर जो लीडर्स रहे किसके नेतृत्व में इन्होंने किया है, तो हम देंगे सेवाराम। ये भीलों का लीडर हुआ है जिसके नेतृत्व में ये सब हुआ है। और यही नहीं, ये भील लोग यहाँ भी, ये जो पूरा रीजन्स है इसमें भील रिवल देखने को मिला। इनने विद्रोह किया ब्रिटिश की पॉलिसीज़ का। और ये लोग कैसे किया विद्रोह, तो ये बेसिकली इंस्पायर भी हुए किससे, त्र्यंबक नाम के मिनिस्टर से। इंस्पायर फ्रॉम त्र्यंबक, ये पेशवा का मिनिस्टर था, तो हम यहाँ पे लिखेंगे मिनिस्टर ऑफ पेशवा, क्योंकि जब थर्ड एंग्लो मराठा वार की ट्रीटी ऑफ पूना के बाद जब स्थिति हुई तो ये वहाँ से भाग गए और ये भाग के इन भीलों के पास गए और भीलों ने इनका स्वागत किया कि इतने बड़े लोग हमारे यहाँ आए हैं और इन्होंने जो चुनौतियाँ ब्रिटिश के सामने सामना की उनके बारे में बताया और भील बड़े प्रभावित हुए और इसी के चलते इन्होंने विद्रोह किया और जो लीडर आगे आया वो आया सेवाराम। और भील आप देखिए सबके साथ ब्रिटिश लोग शांति स्थापित कर चुके थे, लेकिन भील के साथ इसके बाद कभी भी परमानेंट पीस एस्टेब्लिश नहीं हो सका। तो हम लिखेंगे after that British never establish peace with the with Bhils. इसका प्रमाण, इसका प्रमाण है कि 1831 में फिर भीलों ने रिवॉल्ट में किया, 1846 में फिर किया, 1852 में फिर किया। तो इस तरह से भीलों ने ब्रिटिशों का सामना किया। इसी पूरी स्टोरी को कहा जाता है Bhil revolt. तो दोस्तों ये तो हो गया, सबसे पहले हमें चीज़ों को समझना पड़ेगा। समझने से पहले मैं आपको आंसर राइटिंग नहीं बता पाऊंगा। तो Bhil revolt हमने समझ लिया। अब आते हैं कि आप लिखेंगे कैसे। अब मैं यहाँ पे कोशिश करूँगा कि अगर ये ऑडियो काम कर जाता है तो उसमें, तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्वेश्चंस बनाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 आपसे सिंपल सा ये पूछा जाएगा, हम रेड पेन यूज़ करेंगे, 3 मार्कर में आएगा Bhil revolt. डन। तो आपने इतना पढ़ लिया। अब देखिए कैसे लिखते हैं 3 मार्कर क्वेश्चन। चूँकि अब आपको लिखा हुआ है आंसर इन 1 लाइन और 2 लाइन, तो इसके लिए हम यहाँ पे शुरू करेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे Bhil revolt में सबसे पहले ईयर कब हुआ? 1817 टू 18। ये हमारी लाइन शुरू हो गई है यहाँ से, ठीक है। इसके बाद दूसरा लिखेंगे लीडर। तो बताइए भैया लीडर कौन था? हम लिखेंगे सर सेवाराम था लीडर, आपने अभी बताया। ओके, तीसरा फैक्ट क्या लिखेंगे? सर रीजन कहाँ पर हुआ था बताइए। सर आपने बताया था खांडेस, वेरी गुड। अगर आपको एक ही लाइन का स्पेस मिले तो खांडेस, और अगर आपको दो लाइन दे रहे हैं तो एक लाइन और लिख दीजिए कॉज। तो कॉज को जितना मैंने आपको पढ़ाया, इनके क्रॉप्स भी डिस्ट्रॉय कर दिए और फिर जो पॉलिसीज लाए, तो उसके लिए एक छोटा सा वर्ड यूज़ कर लेंगे अपन, एग्रेरियन एट्रोसिटीज़, और जिसमें क्या है, involving looting and destroying crops. ये आपका थ्री मार्कर का क्वेश्चन हो गया। इतना आपको लिख के आना है, आपको थ्री में से ढाई से तीन मार्क्स ज़रूर मिलेंगे, क्योंकि आप खुद सोच सकते हैं हमने बहुत कम शब्दों में अपनी बात को कहा है। और नई आंसर राइटिंग में आपके लिए इम्पोर्टेंट है आप कम शब्दों में कितना अच्छा और ज़्यादा बातें कह पा रहे हो। तो थ्री मार्कर क्वेश्चंस। तो क्वेश्चन नंबर टू आता है। अब हमको एक सिंपल सा आ जाएगा, अगर वो ऐसे नहीं देता तो हमें देगा write a short notes on Bhil revolt of 1818, 5 marker. अब कैसे लिखेंगे? अब 5 मार्कर का मतलब है आपको यहाँ पे 5 से 6 से 7 लाइनें लिखना है। तो अब मैं लिखूंगा तो काफ़ी टाइम टेकन होगा, इसलिए मैं कोशिश करता हूँ कि काश ऑडियो टाइपिंग आए। तो हमने जो पढ़ा है बेसिकली हम वही सब लिखने वाले हैं। तो यहाँ से हम शुरू करते हैं इसमें। तो यहाँ से देखिए कैसे अपन लिखेंगे। तो ये बेसिकली अपराइजिंग अपना काम ऑडियो नहीं कर रहा है, हम कुछ और बोल रहे हैं, वो कुछ और लिख रहा है। तो फटाफट शुरू करते हैं वापस से। यस, तो हम इस तरह से लिखेंगे, Bhil uprising of 1818 was one of the first British resistance. भैया मंगल पांडे 1857 बाद में हुआ था, तो ये आप देखिए सबसे पहले हुआ है। ये was one of the first British resistance movements, एक छोटा सा विद्रोह था। ठीक है, शुरुआत हमेशा ऐसे ही की जाती है कि वो चीज़ किस लिए फेमस है, उसका एक भूमिका बनानी पड़ती है, इंट्रोडक्शन। तो पहली लाइन इसी तरह से लिखी जाती है। फिर लिखेंगे उससे रिलेटेड जो हुआ वो इवेंट से related. It took place in 1818, किसके लीडरशिप में? Under the leadership of Sevaram in Khandesh region. ये हमारी सेकंड लाइन हो गई, that's good. अब इसी में हमको और भी आगे लिखना है। हम लिखेंगे this uprising was against the, क्या मैं ये शब्द लिखूं, एग्रेरियन एट्रोसिटीज, और मैं और कुछ शब्द जोड़ देता हूं, इकोनॉमिक। जब भी कुछ आर्थिक रूप से कुछ बात होती है तो उसे हार्डशिप कह के लिखिए, इकोनॉमिक हार्डशिप्स। और ब्रिटिश की पॉलिसी हमेशा ही ऑप्रेसिव रही है, तो हम लिखेंगे and oppressive policies of British. तो ये इसके लिए थी, हमने कॉज भी लिख दिया। देखिए लास्ट लाइन हम इसे ख़त्म करने वाले हैं, तो वो ये है कि अब रिवॉल्ट शुरू किया है तो ख़त्म भी करिए। हम लिख देंगे कि ब्रिटिश सारे मूवमेंट्स को ब्रिटिश ने जो है सप्रेस किया है, तो हम यहाँ पे लिखने वाले हैं though the, uh, movements was crushed by the forces, by the British forces, done, but the Britishers never established peace with the Bhils afterwards. तो दोस्तों ये मैंने 5 मार्कर में आपको लिख के बताया, तो ये आपका आंसर है। तो आप देखिए अब मैंने लिखा है, तो अब चेक करने में कैसे चेक करते हैं वो भी इम्पोर्टेंट है। सबसे पहले ये हो गया मेरे इंट्रोडक्शन की पहली लाइन, डन। ये हो गया मेरा फैक्चुअल पार्ट, डन। ये हो गया मेरा इस चीज़ का कॉज, डन। और ये हो गया परिणाम, रिजल्ट। मैंने एक छोटे से आंसर में चार चीज़ों को लिखा है। आप देखिए इस तरह से आप लिखेंगे आपको बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। मेरे भी मेंस में बहुत अच्छे मार्क्स रहे हैं, इसलिए मेरा एक्सपीरियंस मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। आप जितना लाइक शेयर सब्सक्राइब कराएंगे उतनी ही मुझे ज़्यादा, अ, इंस्पिरेशन मिलेगी और मैं अपने चैनल पे और आपके लिए और ज़्यादा काम करूँगा। दोस्तों मैं नहीं चाहता कि मैंने जो पढ़ा है वो इस, अ, जॉब के साथ पूरी तरह से ख़त्म हो जाए, इसलिए मैं चाहता हूँ जितना पढ़ा है, जो मेरी टेक्निक है, वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मैं काम कर सकूँ। तो हमने देखा 3 मार्कर, अगर आपको प-, एक ही लाइन मिलेगी तो आप देखिए समय, लीडर, एरिया, कारण, एग्रेरियन एट्रोसिटीज़ और ऑप्रेसिव ब्रिटिश पॉलिसीज़ भी लिखेंगे तो भी चलेगा। मेन मेन शब्द लिख के आना है, आपको नंबर बहुत अच्छे मिलेंगे। ये मैंने 5 मार्कर्स, ये 3 मार्कर, 11 मार्कर का क्वेश्चन नहीं बनता है, वो हम अगले टॉपिक में देखेंगे। कुंवर चैन सिंह में कैसे 3, 5 और 11 मार्कर लिखेंगे। Thank you very much. पूरा वीडियो देखें और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.